वाल्कम टो एडवान्स सीरीज ओफ पाइथन डेडा साइस और मशीन लार्निंग आज किस फीडियो के दर हम देखेंगे कैसे जुपिटर नोट्बुक को यूज कर सकते हैं जुपिटर नोट्बुक को यूज करने के लिए वैलिज को ओपन करते हैं यहाँ पे आप लिखोगे जुपिटर स्पेस नोट्बुक जैसे आप जुपिटर स्पेस नोट्बुक ओपन करोगे यहाँ पे लिखोगे तो आपका जो डिफोल्ट ब्राउजर है उसके अंदर आपकी जू नोट्बुक है वो ओपन हो जाएगी तो मेरे case में Chrome मेरा default browser है जहाँ मेरी Jupyter Notebook open हो चुकी है आप इसको किसी different browser पे अगर आप open करना चाहते हो तो भी कर सकते हो उसके लिए आपको यह जो link दिया हुआ है sttp localhost 8888 इसका port number है उसके बाद इसका token number है जैसी आप इसको select करने के बाद enter press करोगे तो यह copy हो जाएगा इसमें control सी नहीं चलता enter press करने से copy होता है उसके बाद आप इसको new tab के अंदर अगर पेस्ट करोगे तो यह आपकी Jupyter Notebook यहाँ पर run हो जाएगी अब यही चीज़ आप different browser पर कर सकते हो आपकी उस browser के अंदर भी आपकी Jupyter Notebook run हो सकती है तो चलते हैं desktop पर हमने एक folder kit किया था python programming के अंदर तो यहाँ पर मेरे पास Jupyter Notebook का introductory session तो इसको open करते हैं डबल क्लिक करेंगे यहाँ पर open हो जाएगा तो इस Jupyter Notebook introductory session यह जो notebook है यह आपको as it is मिल जाएगी इसके अंदर मैंने सारे यहाँ पर shortcuts लिखे हो हैं किस किस चीज़ को आप यहाँ पर notebook के अंदर include कर सकते हैं कैसे आपको यहाँ पर image दिख रही होगी जुपिटर Notebook का introductory session है यहाँ पर colored आपको heading दिख रही होगी उसके बाद कुछ shortcut हैं कैसे आप टाइटल, heading, sub heading लिख सकते हो, bold, italic, bold and italic, monospace phones को यूज़ कर सकतो, line को break करना है, indentation करना है, bullets and numbering में अगर आपको कुछ लिखना है, color कर करना है कि इसे text को, images अगर आपको insert करनी है, कोई latex equations जैसे लिखनी है, a1 divided by a2 plus, a3 divided by a4 उसका square and similarly आपको यहाँ पर कोई link add करना है, कुछ basic shortcuts हैं, तो यह सारी चीज़ हैं, आज हम यहाँ पर discuss करने वाले हैं, तो मैं यहाँ पर सबसे पहले चलते हैं, यहाँ पर देखोगे press escape to get into command mode. Command mode क्या होती है? अगर मैं यहाँ वेक बाहर क्लिक करता हूँ, तो color blue हो जाएगा. इसका मतलब है कि आप command mode के अंदर हो, अगर मैं यहाँ पर अंदर क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पर यह जो cell है, इसका color blue से highlight हो जाएगा, इसका मतलब है कि आप edit mode में हो. Shortcuts क्या है Escape press करोगे तो बाहर आ जाओगे Command Mode में Enter press करोगे तो आप भी संदर आ जाओगे Edit Mode में चलो Edit Mode में क्या होता है Edit Mode में आप कुछ भी अगर लिखना चाहते हो वो आप लिख सकते हो और Command Mode में क्या होता है Command Mode में हम जैसे में को किसी cell को Copy करना है है Delete करना है उसके ऊपर एक नया cell insert करना है नीचे कोई नया cell insert करना है इस सारी options Command Mode में चलती है तो जो भी हमें कुछ लिखना है उसके लिए हमें Edit Mode में आना पड़ेगा तो मैं यहाँ पे नई Notebook Create कर ले तो New पर जाएंगे Notebook पर क्लिक करेंगे तो मेरी एक क्लिक करूँ और Ctrl Shift C press करूँ इसमें वो सारे shortcuts आपको मिल जाएंगे कैसे Notebook को Save करना है Save as कैसे करना है उसके बाद keyboard shortcuts अगर आपको देखने है तो Ctrl Shift H press कर सकते हो Tap को Close करना है तो Alt W press कर सकते हो कुछ Find करना है तो Ctrl F press कर सकते हो तो यह बहुत सारी options यहां पर हमारे पास available है जैसे किसी cell को delete करना है तो यहां पर two times d लिखा हुआ है तो अगर मैं किसी cell को delete करना चाहता हूँ तो जैसे यहां पर मैंने लिखा Hello और यह जस्ट मैंने ऐसी टेक्स लिख दिया है अब इस cell को में को delete कर रहा है तो मैं टू टाइम डी प्रेस कर दूंगा तो देखो डिलीट हो गया ठीक है तो ऐसी इसमें सारे shortcuts दी हो है तो वह हम यहां पर चेक करेंगे उसके बाद next क्या कहते है कि this is a coding cell let's write your first python code यहां पर एक python का code लिख हुआ है और कहरें कि अकर आप इसको run करने है तो run करने के लिए हम यहां पर यह जो play button का sign है यहां पर हम click करते थे और यह run हो जाता था दूसरा क्या इसका shortcut method क्या है shift plus enter to execute the cell तो मैं यहां पर क्या करता हूँ एक print statement लिखता हूँ print एक round bracket लगाता हूँ पीछे अपने आप complete कर देता है यह auto complete है उसके बाद एक double code start कि यह पीछे अपने आप complete कर देता है तो मैंने यहां पर लिखा hello world अब run करने के लिए shortcut क्या है shift plus enter तो जैसी मैं shift plus enter प्रेस किया तो यहां पर दिखूँ उसकी output जो है वो शो कर गया अब मैं multiple times यहां पर लिख रहा हूँ दूसरा method गया था अब run पर जाके click करोगे तो तो भी run हो जाएगा तीसरा अगर मैं shift plus enter लिखता हूँ तो वो तो मैंने आपको बताई दिया यहां पर लिख देते हैं hello world 1 hello world 2 hello world 3 hello world 4 and hello world 5 shift enter press किया तो output यहां पर मेरे पास सामने है यह auto complete by default सब में नहीं आएगा ठीक है तो उसके लिए आपको इसकी कुछ settings करनी पड़ेगी तो settings में जाके आपको यहां पर click करना पड़ेगा auto close bracket अगर आप यह auto close bracket select नहीं करोगे तो आपकी जो brackets है वो पीछे automatically close नहीं होगी तो आपको manually करनी पड़ेगी तो बैटर है कि आपको सबसे पहले settings में जाके यह options को select कर लेना है उसके आपके पास theme options है कि आप light theme में जाना चाहते हो है dark theme में जाना चाहते हो तो जो भी आपको अच्छा लगे आप चाहे light theme यूज़ कर सकते हो आईदर आप dark theme यूज़ कर सकते हो यह नए वाले features में आपको देखने को मिलेगा अगरा पुरानी जूपिटर notebook को यूज़ कर रहो उसके syntax और उसमें जो user interface है वो थोड़ा सा अलक्स आता है इसमें user interface थोड़ा सा अलक्स है ठीक है उसके बाद यहां पे हम देखेंगे run पे जाएंगे तो run selected cell पे click कर सकते हो shift enter भी आपको दिखा रहा है उसके बाद alt enter से भी आप run कर सकते हो right and उसके बाद view में आपके पास और क्या-क्या options है आप line number शो करवाना चाहते हो इस पे click कर दो आपको line number मिल जाएगी बहुत सारे ऐसी चीज़े हैं जो हम time to time इसको और in-depth सीखते जाएंग अब मान लो कि मैंने यहां पर कुछ लिखतिया welcome to itronic solutions अब यह python का कोई syntax नहीं है इसका अब जैसे इसको shift enter प्रेस करूंगा यह error देगा यह बोलेगा यह तो syntax error है यह क्या लिखा हुआ है यहां पर तो उसको कुछ पता ही लग रहा है यह क्या चीज़ है तो मैं को जस्त यह यहां पर as a notes बना के लिखने थे ठीक है तो उसके लिए वो क्या रहे है कि यह तो coding cell है अगर आपको notes बनाने ना तो ऊपर यह code लिखा हुआ है आप इस code को convert करके यहां पर क्या select कर दो markdown जैसी मिसको मैं markdown में select करूंगा यह as a मेरे notes add हो जाएंगे अब यह कैसे शोगा करते है writing comments in a code cell can sometime create a confusion तो जुपिटर notebook है दोनु की तरह काम करती है आप इसमें notes भी बना सकते हो आप इसमें coding भी कर सकते हो तो जब आपको coding करने हैं तो code cell रख लो जब आपको notes बनाने हैं तो मांक डाउन सेल कर लो तो कहते हैं इसका shortcut है हमारे पास अगर आपको markdown cell में convert करने न तो आप M press कर दो जैसे आप M press कर दोगे आपको code cell convert हो जाएगा मांक डाउन सेल में कहाँ पर command board में जाके बाहर क्लिक करके चलो यहां पर करते हैं तो अभी यहां पर क्या रहा है code cell तो मैंने यहां पर लिख दिया python tutorials by current चलो अभी इसको run करूंगा तो यह क्या हो जेगा error देगा अब बाहर क्लिक करेंगे M press करेंगे तो उपर देखो मांक डाउन लिखा आ गया है की से कोर्डिंग सेल m से मांक डाउन वाइसे कोर्ड हैं में फिरिशॉर्ट कट मैं पर मांस कर्ज़र उससी इल के पास है तो y से code m से markdown enter press करूंगा तो cell के अंदर आ जाओंगा shift enter press करूंगा तो यह execute हो जाएगा तो इस तरह से हम अपने इसमें notes बना सकते हैं shortcut method है बाहर क्लिक करके m press कर तो markdown में गनवाड हो जाएगा या उपर से भी select कर सकते हो तो दोनों आपको options मैं ने बता दी तो यह यह जो नीचे लिखा हुआ है this is also markdown cell आप double click करके check कर सकते हो कैसे यह लिखा हुआ है अगर आपको as it is जैसा भी आपको दिख रहे है आपको वैसा अगर दुबारा चाहिए तो आप shift enter press कर देना ठीक है तो डबल click करते हैं तो यह आपने इसमें ऐसे से कुछ लिखा हुआ है और इसको अगर मैं वापी shift enter press करता हूं तो वापीस से क्या हो जाएगा यह इसी मांक्डून में convert हो जाएगा उसके रहे यह title बड़ा सा लिखा हुआ है यह heading बड़ी सी लिकी हुई है यह सब heading लिकी हुई है यह उससे थोड़ा सा phone चोटा है फिफ्ट वन थोड़ा और चोटा है तो यह जो फॉंट से ही कैसे हम use कर सकते हैं तो इसके लिए हमें क्या करना है मैंने यहापर लिखा itronic solutions अब इसको मैं मांट बर्त करूंगा SK प्रेस करूंगा और में मांट में एंटर प्रेस करूंगा अज़िए अब इसको बड़े फॉंट में लेक्याना है तो इसके आगे क्या लिखेंगे सैस अगर आप हैश इन पर इससे क्या हो जाएगा यह आपके बड़े फॉन्ट में आपको शो हो जाएगा ठीक है अब इसी को अगर मैं इसके आगे डबल हैश का साइन लगा दूँ ठीक है दो हैश लगा दूँ इस से इसका फॉन थोड़ा और चोटा हो जाएगा ठीक है जैसे हमारे पास एच्टेमल में एच्वा एच्टू एच्ट्री टैग्ज होते हैं सिमिलरली यहां पर इसी तरह से काम करते हैं तीन हैश लगाऊंगा और चोटा हो जाएगा आपको इसमें से क्या फॉन्ट साइज चाहिए वह यूज कर सकते हो फॉर हैश यूज करेंगे तो साइज और करेंगे तो उसमें 5 तक चलते थे 5 और 6 तो नो सेम होते थे और जो फिफ्ट वाला होता था उसको इटालिक में करते था अभी इसमें कोई इटालिक वाला सीन नहीं है ठीक है तो अगर मैं यहां पर 1234567 यहां पर लिखते हैं तो जैसी मैंने 7 यूज किये तो उसको वो सपो हैं जिनके पास अल्रडी इंस्टॉल्ड है अगर वह यह वीडियो देख रहे हैं तो उनमें 5th hash और 6th hash क्या करते हैं उसको इटालिक में कर रहे हैं चालो अब यह हो गया अब नेक्स्ट हमें देखना है कि इनको बॉलेट में कैसे लिखना है और इनको हमें इटालिक में कै कैसे करना है तो यह जो कैसे लिखा हुआ है आप इस पे डबल क्लिक करोगे तो आपको शो हो जाएगा यह मैंने कैसे लिखा हुआ है तो अभी यह फिफ्ट वन में एक से टैलिक नहीं है यह आपकी नॉर्मल जो हेडिंग फॉन्ट है यह वैसी चलता है फिफ्ट और 6 यह है यह वैसे काम करते हैं अब इनको बोल्ड में कैसे लिखे आना है बोल्ड में लिखे आते हैं तो मैंने यही एक सेंटेंस लिख लिए अभी यह नॉर्मल उसमें है इसको मांकडाउन में कर लेते हैं शिफ्ट बाहर क्लिक करके एंप्रेस कर देते हैं शिफ्ट एंटर से हो जाएगा अभी ये normal font में है इसके आगे अगे मैं star लगा दू एस ट्रिक साइन यूज करूँ और यहां पर भी close कर दू तो यहां पर यह इतलिक में आजाएगा उसके बाद अगर मैं यहां पर double star use कर लो यहां पर double star use कर लो तो यह किसमें आ जाएगा bold में आ जाएगा अगर मैं यहाँ पर triple star यूज़ कर लूँ तो यह bold italic में आ जाएगा single star italic double star bold and triple star bold italic ठीक है अब ऐसे ही हम use कर सकते हैं single underscore तो यहाँ पर star को हटा के मैं यहाँ पर underscore को use करूँगा तो single underscore जो use होता है वो italic के लिए similarly double underscore for bold and triple underscore for bold italic तो कोई भी use कर सकते हो आइधर आप star यूज़ कर सकते हो आइधर आप underscore यूज़ कर सकते हो अभी देखो मैंने लिखा अलग-लग line में है अगर मैं इसको भी consider करूँ यह मैंने अलग-लग line में लिखा हुए तो यह e की line में आ जाता है क्योंकि by default जैसे html में break statement लिखनी पड़ती थी अगर हमें next line में जाना है इसमें भी सेम वैसी लिखना पड़ेगा तो यह तो आप एक line खाली छोड़ दो अगर आप एक line खाली छोड़ दोगे तो यहां पर भी आपको एक खाली line देखने को मिलेगी अगर आप चाहते हो क्यों में को line खाली नहीं चाहिए तो इस सेम इसी format में लेकर आते हैं जैसे आपने देखा होगा इसके पीछे बैक्ग्राउंड जो है वो हाइलाइट हो रही है ठीक है तो इसको मोनोस्पेस फोंड बोलते हैं अब इस मोनोस्पेस फोंड को कैसे लेकर आना है उसके लिए हम यहां पर जाएंगे मांक्डाउ कोमा यूज नी करना है quotation marks यूज करने है जैसे इसको मैं यहां पर start करूंगा और यहां पर close करूंगा तो यह आपका पीछे highlight कर देगा अगर अभी नहीं दिख रहा तो इसको हम बड़े फोंड में भी लेकिया सकते हैं तो यह और बड़े फोंड में हमेश हो जाएगा अब आपको पीछे क्लियर ली दिख रहा हुआ है इसके पीछे कलर सा हाइलाइट हुआ हुआ है तो इसको मोनो स्पेस फोंड बोल देते हैं अब नेक्स आते लाइन को ब्रेक यह मैंने आपको बता दिया कि आप कौन सा टै डशींबल यूज करते हो डबल क्लिक करके चेक कर लेते कैसे लिख रहा है याप की फर्स्क राइन में अगर ज्गोनार तो वो कैसे लिखेंगे तो bullets में लिखने के लिए hyphen space use करते हैं और numbers में लिखने के लिए 1.2. ऐसे use करोगे तो यहां पर कुछ लिख लेते हैं जैसे मैंने आप लिखा python इनको bullets में लिखते हैं let's say data science data science के अंदर हम करेंगे data cleaning उसके बाद आ जाएगी data analysis देना आजाएगे हमारे पास data visualization उसके बाद हम चलेंगे machine learning के अंदर रेँपीशल इंटेलिजंस के अंदर उसके अंदर आ जाएगी हमारे पास machine learning machine learning के अंदर रेट से supervised machine learning उसके बाद unsupervised machine learning तो कि एंदर लिखना है regression को इसके इसके अंदर लिखना है में को classification को and unsupervised machine learning अंदर let's say clustering and association ठीक है और उसके बाद let's say deep learning है वो भी आ जाएगी computer vision आ जाएगी natural language processing आ जाएगी तो यह सारी चीज़ें हम आने वाले time में सीखने वाले हैं तो अब अभी यह क्या है अभी यह normal मैंने line by line लिखा हुआ है तो इसको markdown में convert करते हैं shift enter प्रेस करेंगे तो सारा एकी line में आ जाएगा तो मैंको ऐसा नहीं चाहिए मैंको इसको कैसे चाहिए bullets में चाहिए तो markdown में convert किया and bullets में कैसे आएगा hyphen space तो जैसी हम hyphen space लिखेंगे यह सारा हमारा किसमें आ जाएगा bullets में तो चेक करते हैं आइफ़न स्पेस क्लासिफिकेशन, अनसुपरवाइज मेशीन लार्निंग, क्लास्टरिंग, एसोसीशन तो यह सिर्फ मैं notes बनाने सिखा रहा हूँ कैसे आप notes बना सकते हैं python, data science यह सब आ गया अब data science के अंदर में कोई तीन चीज़े लेके आनी है, data cleaning, data analysis and data visualization, तो हम क्या करेंगे यहापर tap press कर देंगे, tab tab and tab, अब इसको दुबारा run करेंगे तो आपको देखो bullets का style change हो गया, ठीक है, ऐसी artificial intelligence के अंदर में को machine learning लेके आनी है, machine learning के अंदर supervised machine learning, इसके अंदर regression तो double tap press कर देंगे, फिर AI के अंदर unsupervised machine learning machine learning के अंदर आएगी supervised machine learning, इसके अंदर आएगी regression and classification, unsupervised machine learning के अंदर आएगी clustering and association deep learning जो है, वो भी हमारी आएगी AI के अंदर ठीक है, तो आपको यह formatting जो है, यह आपको ध्यान में रखनी है unsupervised machine learning भी यहां आएगी and clustering यहां आएगी association भी unsupervised machine learning के अंदर जाएगी और deep learning machine learning के नीचे आएगी ठीक है, आप इसको run करेंगे तो आप देखो bullets के style automatically जो है वो change हो चुके है similar way अगर आप numbers में लिखना चाहते हो तो उसके लिए आपको लिखना पड़ेगा one dot space then two dot अब data science के अंदर data cleaning, data analysis and data visualization इसको फिर से one से start करेंगे इसको फिर से two से start करेंगे इसको फिर से three से start करेंगे इसके अंदर machine learning, machine learning के अंदर supervised machine learning supervised machine learning के अंदर regression and classification and unsupervised machine learning, इसके अंदर हमें लिखना है clustering and association और machine learning के नीचे आजाएगी हमारी deep learning ठीक है तो ये one, ये two, ये क्या हो जाएगा हमारा three उसके बाद ये one, ये further फिर से one, ये इसके अंदर फिर से one, ये two फिर supervised machine learning के अंदर second, ये two ये इसके अंदर फिर से one, इसके अंदर फिर से two, ऊपर machine learning one पे था, ये कहाँ पर आ जाएगा, two पे, अब इसको जब हम यहाँ पर run करेंगे तो अभी इसको थोड़ा सा और set करते हैं, tap press करते हैं, deep learning, okay, तो मैं इसको markdown में convert नहीं किया है, इस वज़ा से error दे रहा है, तो यहाँ से इसको space देते हैं, अब अगर आप चेक करोगे, तो automatically दिखो, ये पहले one, two, three, फिर capital ABC, फिर small ABC, इसके अंदर यहाँ पर roman numbers में आ numbers में लिखो, color अगर किसी को करना है, तो उसके लिए हम यहाँ पर use करते हैं, font tag को, अगर मैं हाँ पर font tag use करूँ, और यहाँ पर font tag को close कर दूँ, और इसके अंदर अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ, itronics solutions, यह html कर तो इसको markdown में कर लेते हैं, उसके बार run पर click कर देते हैं, अब इदे को कुछ फरक नहीं बड़ा, normal है, इसके अंदर हमें इसका attribute लिखना पड़ेगा, color, color कौन से चाहिए, में को blue में चाहिए, तो देखो blue color में आ जाएगा, इसको बड़े font में चाहिए, इसके आगे hash space देदेंगे, बड़े font में आ जाएगा, इसको bullet में लिखना है, तो hyphen space देदेंगे, bullets में, बड़े font में, blue color में, तो इस तरह से ये multiple tags जो हैं, आपस में काम करते हैं, चलो, next, image कैसे insert करनी है, तो image insert करनी के लिए हमारे पास image tag है, तो यहाँ पर img लिखेंगे image कहाँ पर पड़ी है, उसका source देना पड़ेगा, source equal to आपकी images जो हैं, वो कहाँ पर हैं, तो images आप या तो आपने folder में रख लो, तो मैंने यहाँ पर क्या किया, python programming के अंदर images नाम का folder है, इसके अंदर images पड़ी है, जैसे यहाँ पर current.png नाम की image पड़ी है, तो वो मैं कैस insert करूँगा, यहाँ पर, यहाँ पर लिखूँगा, images नाम का folder है, इसके अंदर current.png नाम की image है, जैसी आप इसको यहाँ पर इसका path दोगे, तो यह image आपकी as it is insert हो जाएगी, तो इस तरह से आप images insert कर सकते हो, further इसकी height weight change कर नहीं, उसके attributes आप check कर सकते हो, HTML में जाके देख सकते हो, कैसे उसको apply करना है, तो इसको मैं अभी short रखूँगा, ज्यादा इसको लंबा नहीं करेंगे video, similarly, यहाँ पर latex equations है, अगर आपको कुछ ऐसे लिखना है, a1 divided by a2 plus a3 divided by a4, उसका square, उपर cube, नीचे 5, base में, तो यह कैसे लिखा हो है, double click करो, यहाँ पर check करो, तो फिर a के नीचे, base में 5 and उपर cube, और यहाँ पर बंद, तो जैसे इसको run करेंगे, इस तरह से show कर देगा, ठीक है, यहाँ पर एक link दिया हुआ है, इस link पे अगर आप click करते हो, तो आपको यहाँ पर पूरी की पूरी, latex equations जो है, वो यहाँ पर show हो जाएंगी, तो यहाँ प आपकी वहाँ पे notes बन जाएंगे, तेक है, अभी हम कोई python के programming ने कर रहे हैं, सिरफ notes बनाना सीख रहे हैं, कि अगर मैं को python के साथ साथ notes बनाने हैं, तो मैं कुछ लिखू न, मेरे यहीं पर notes बन जाएं, फिर यहीं से इन notes को PDF में भी convert किया जा सकता है, तो यहाँ पर आप इसके कुछ basic syntax, escape press करते हैं तो command mode में ये ने बता दिया, enter press करते हैं, तो edit mode में ये भी बता दिया, M press करते हो तो markdown cell में convert हो जाता है Y press करते हो तो आपका जो cell है वो coat cell में convert हो जाता है चलो अब उसके बाद कहा रहा है A press करोगे तो insert the new cell above and B press करोगे तो insert the new cell below करके देखते हैं तो मैं को इसके उपर एक नया cell चाहिए तो मैं A press कर रहा हूँ यह सारे shortcuts यहां पर लिखे हुए Z press करेंगे तो undo हो जाएगा last operation अगर यहां पर Z press करता हूँ जो मैंने अभी recently माल लो इसको delete किये तो अगर मैं Z press करता हूँ यह बापिस show हो जाएगा उसके बाद आता है find and replace अगर मैंने यहां पर कुछ sentence लिखा है तो मैंने यहां पर i-tronic solutions के spelling गलत कर दिये माल लो मैंको अपने code में यह spelling ठीक करने है तो पहले तो इसको markdown में convert करते है ठीक है markdown में convert करना जूरी भी नहीं है आपको markdown में करना है आप coding cell में भी चलेगा दोनों जगा चलेगा इसको में वापिस code में convert कर देता हूँ confusion दूर हो जाएगी मैं को इस solutions के spelling ठीक करने है तो मैं बाहर प्रेस करूँगा F प्रेस करूँगा F से मेरा खुल जाएगा find and replace तो या तो आप यहां से खोल सकते है ठीक है otherwise हमारे पास यहां पर भी option थी अगर हम view पर जाएंगे active command यहां पर सर्च करेंगे यहां पर लिखते है find यह आजाएगा find next यह find previous यह हमारा find तो यहां पर find यहां पर दिखा रहा है कहां कहां पर आपका find है तो अगर मैं solutios लिखता हूँ तो यहां पर यह दिखा देगा कि यहां पर total मैं को six जो है यह match कर गए है और पूरा word match करना चाहते हो कोई regular expressions use करना चाहते हो इसको किसके साथ replace करना चाहते हो तो इसको मैं को replace करना है इसके साथ ठीक है और replace all पर क्लिक कर देंगे तो यहां पर आपका यह जो है और replace हो जाएगा ठीक है तो F प्रेस करोगे उपर यहां पर show कर जाएगा F प्रेस किया मैंने ठीक है तो control shift F या control F प्रेस कर दोगे तो भी आपका show हो जाएगा तो control F से आपका निकल आएगा नॉर्मल जो पुराने अगर हम check करेंगे तो उसमें only F से हमारा show हो जाता था इसमें control F आपको प्रेस करना पड़ेगा shift plus up and down key to select the multiple cells space से scroll downward shift space से scroll upward तो shift space प्रेस करेंगे तो यह हमारा scroll upward है only space प्रेस करेंगे तो यह scroll downward है और अगर आपको cells को select करना है या जैसे मैं पहले इनको यह cell और यह cell को select करना है तो आप mouse से ऐसे select नहीं कर सकते या तो आप shift press करके और control press, control shift press कर लो या shift press कर लो जैसे यह cell हो गया, यह cell हो गया यह आपके दो cell select हो जाएगे तीन होगे, चार होगे इस तरह से आप cells को select कर सकते हो with the shift command अगर मैं को यहाँ पर code को split करना है तो जहाँ से split करना है cursor को वहाँ ले जाओ, उसके बाद लिखो control shift minus, तो जैसी आप press करोगे control shift minus, यह आपके cell जो है split हो जाएगे, अगर इनको दुबारा merge करना है, तो shift press करो उपर arrow की press कर दो, तो भी आप cells को select कर सकते हो, या shift press करके click करते जाओ, तो भी हो जाएगे, अब इनको वापिस single cell में merge करना है, तो shift M press करेंगे, तो यह cell आपके क्या हो जाएगे, merge हो जाएगे, एक ही cell के अंदर तो यह सारे shortcuts यहाँ पर लिखे होए ठीक है, shift plus up and down key to select the multiple cell, shift enter से execute होता है, और next cell में चला जाता है, alt enter से क्या होता है, इससे भी execute होता है, लेकिन वह next cell yıl में जाता हु, उसके नीचे नया cell इंसर्ट कर देता है, ठीक है, अब अब बहुत अग्छाँ अगर यहाँ पर जाओं, और alt enter press करें, alt enter, तो alt enter क्या करता है उसके नीचे नया cell हमें इंसर्ट करके देता है तो इसको मांगडाउन में वापीस रखते हैं जैसे मैंने यहाँ प्रिंट किया hello को एक इसकी उपर नया cell insert कर लेते हैं यहाँ पर high तो shift enter प्रेस कर रहा हूँ देखो high के बाद वो next कहा जा रहा है hello में अगर मैं alt enter प्रेस कर रहा हूँ यह high को execute करने के बाद नीचे उसके नया cell insert कर दिया इसने अभी इसको delete करता हूँ एक बार दुबारा चेक करते हैं shift enter high के बाद कहा जा रहा है hello में ठीक है अगर alt enter प्रेस करता हूँ high के बाद कहा जा रहा है नीचे नया cell insert कर रहा है alt enter प्रेस करता जाएँगा नीचे नया cell insert होता जाएगा तो normally हम shift enter प्रेस करते हैं यहां पर Alt Enter कम यूज़ करते हैं लेकिन option है हमारे पास ठीक है शिफ्ट एंटर से एक्जिक्यूट दा कोड़ इन दे क्रण्ट सेल एंड गो टू दा नेक्सल और इंटर से क्या होता है क्रण्ट सेल को इसमें क्या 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 आर्गुमेंट से कौन सी डिफोल्ट आर्गुमेंट से यहां करने के लिए shift M को हम यूज़ करते हैं तो यह कुछ popular shortcuts हैं जो यूज़ होते हैं बाकि इसके इलावा आप यहां पर एक्टिव कमांड पैलेट पर क्लिक कर सकते हो यहां पर बहुत सारे shortcuts हैं यहां से मैंने उठाए हैं जो आपको यहां पर मिल जाएंगे जो popular है मैंने उपको बता दिया कैसे notes, heading, bullets में आगे जाके क्योंकि जब मैं जो भी काम करूंगो सारा जुपिटर notebook के अंदर करूंगो तो आपको confusion नहीं होनी चाहिए कि यह मैंने notes यहां पर कैसे लिखे हैं राइट अगर इसके रिलेटीड आपको कोई भी डाउट है तो आप नीचे comment section में आपने से पूछ सकते हैं मिलते हैं नेक्स्ट की और ऐसी interesting videos में, thank you